नमस्कार, Sarkari Aadmi यूट्यूब चैनल की नई और फ्रेश वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Latest government job vacancies update, vacancies detail, syllabus pattern तथा अन्य जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ताकि लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज अपडेट से हम आपको अवगत करा सकें। जैसा कि आप वीडियो के थंबनेल में देख चुके हैं, आज की जो हमारी वीडियो है वो Postal विभाग के अंदर यहाँ पर एमटीएस तथा मेल गार्ड की पोस्ट निकली हुई है, उसी के बारे में जानकारी हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने वाले हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि अलग-अलग कैटेगरी के लिए यहाँ पर क्या कंडीशन है और इसके साथ-साथ क्या यहाँ पर सैलरी होने वाली है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें एमटीएस यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ की, तो जो भी कैंडिडेट एमटीएस के लिए APPLY करते हैं उनको यहाँ पर सातवें वेतन आयोग के तहत सिलेक्टेड कैंडिडेट को अठारह हज़ार रुपये per month salary, level one of pay matrix in seven C P C plus जो एडमिसिबल अलाउंसेज होते हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर कौन-कौन से रिजर्व कैटेगरी हैं, तो reserve category S C, S T, O B C तथा ex serviceman P W D candidate apply कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पर क्या रिलैक्सेशन प्रोवाइड की जाती है। तो रिजर्व कैटेगरी में बात करें S C S T candidate की, तो उनको पाँच साल की एज लिमिट प्रोवाइड की जाएगी। जो प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट है यहाँ पर एज लिमिट का मैक्सिमम, उसमें प्लस पाँच साल की आपको छूट प्रोवाइड करी जाएगी। Other backward classes, other OBC के लिए तीन साल की यहाँ पर छूट है। पर्सन विद डिसेबिलिटी अगर पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व्ड के लिए दस साल, PWD plus SC ST के लिए पंद्रह साल और ओबीसी के लिए तेरह साल की यहाँ पर छूट प्रोवाइड की गई है। आगे हम बात करें अगर एक्स सर्विसमैन की, तो एक्स सर्विसमैन को यहाँ पर जितनी रेंडरिंग सर्विस उन्होंने मिलिट्री के अंदर दी है उसके अंदर प्लस थ्री ईयर की आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड की जाएगी। इसके बाद एक कैटेगरी ऐसी है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो ऑलरेडी इन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर अदर गवर्नमेंट के अंदर सर्विस ले रखी है और तीन साल से कम की उन्होंने सेवा नहीं की है, तो उनको भी यहाँ पर छूट प्रोवाइड की गई है। अगर वो अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो पैंतीस साल तक की उम्र तक वो भर सकते हैं। S C S T candidate हैं तो चालीस साल की उम्र तक वो APPLY कर सकते हैं और ओबीसी कैंडिडेट हैं वो अड़तीस साल की उम्र तक APPLY कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें कि यहाँ पर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में एमटीएस के लिए आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ या फिर आईटीआई होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड से। एग्जामिनेशन सेंटर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, आप यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं। डेट ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो चलिए डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपको यहाँ पर हम दिखा देते हैं। तो यहाँ पर जो ये, अ, एप्लीकेशन है, यहाँ पर प्राइमरी रजिस्ट्रेशन जो है इकतीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट हो चुकी हैं और अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को क्लोजिंग डेट है। यहाँ पर पेमेंट की बात करें तो पेमेंट यहाँ पर पाँच मार्च दो हज़ार उन्नीस तक कर सकते हैं आप, और लास्ट डेट जो फाइनल सबमिशन है एप्लीकेशन की थ्रू ऑनलाइन वो आठ मार्च दो हज़ार उन्नीस है। उसके बाद आगे हम यहाँ पर बात करते हैं जो सिलेबस पैटर्न क्या है या फिर फी डिटेल कितनी है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो एप्लीकेशन फ़ीस है यहाँ पर सौ रुपये है, एग्जामिनेशन फ़ी है यहाँ पर चार सौ रुपये है, और अदर जो कैंडिडेट हैं जो S C, S T, P W D, women या फिर रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट जैसे एक्समैन हो गया, उनके लिए यहाँ पर कोई फीस नहीं है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो फीमेल कैंडिडेट हैं S C S T O B C application fees hundred रुपये है, लेकिन एग्जामिनेशन फ़ीस ज़ीरो है। मेल कैंडिडेट के लिए अनरिजर्व ओबीसी के लिए हंड्रेड यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस है, चार सौ रुपये यहाँ पर एग्जामिनेशन फ़ीस है। लेकिन S C S T P W D के लिए सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है और यहाँ पर एग्जामिनेशन फ़ीस नहीं है। एक्स सर्विसमैन की बात करें तो सौ रुपये यहाँ पर अनरिजर्व ओबीसी कैटेगरी के लिए सौ रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस है, लेकिन एग्जामिनेशन फ़ीस यहाँ पर चार सौ है। अगर एस सी एस टी की एक्स सर्विसमैन की बात करें तो सौ रुपये यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस है और एग्जामिनेशन फ़ीस यहाँ पर ज़ीरो है। उसके बाद आगे हम बात करें कि यहाँ पर जो सिलेबस पैटर्न है वो किस प्रकार है, तो सिलेबस पैटर्न के अंदर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो मेन आपका सिलेबस होने वाला है वो इस प्रकार है। तो सबसे पहले जो पैटर्न है मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, तो यहाँ पर टोटल हंड्रेड मार्क्स के लिए यहाँ पर वो एप्टीट्यूड टेस्ट लिया जाएगा। पार्ट ए, बी और सी के अंदर, पार्ट ए के अंदर 25 क्वेश्चन होंगे, 25 मार्क्स के होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होने वाले हैं। पार्ट बी के अंदर यहाँ पर 25 मार्क्स के 25 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के होने वाले हैं। पार्ट ए में जनरल नॉलेज के थे, ये इसमें भी मल्टी चॉइस क्वेश्चन होंगे। पार्ट सी के अंदर दो सेगमेंट बनाए गए हैं, पहला सेगमेंट है जो इंग्लिश लैंग्वेज के लिए है, दूसरा अगर आप यहाँ पर चूज करते हैं तेलुगु लैंग्वेज के लिए, तो ये भी 25-25 मार्क्स के 25-25 क्वेश्चन यहाँ पर होने वाले हैं। तो आगे हम क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो टोटल यहाँ पर 120 मिनट के अंदर आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। क्वालिफाइंग मार्क्स पार्ट ए और बी की बात करें तो minimum 10 marks for unreserved category के लिए, एस सी एस टी आठ मार्क्स से पास हो सकते हैं और ओबीसी जो है वो नौ मार्क्स के से यहाँ पर पास हो सकते हैं। पार्ट सी दो जो दो सेगमेंट थी उसमें मिनिमम दस मार्क अनरिजर्व कैटेगरी को लेने होंगे, एस सी एस टी को आठ मार्क्स लेने होंगे और ओबीसी को यहाँ पर नौ मार्क्स लेने होंगे। उसके बाद पार्ट सी की थर्ड पार्ट में हम बात करें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 40 मार्क्स हैं, एस सी एस टी के लिए यहाँ पर 33 मार्क्स और ओबीसी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर सैंतीस मार्क्स होने चाहिए। उसके बाद प्रोबेशन की बात करें तो सिलेक्टेड कैंडिडेट होगा होगा उसको पहले दो साल का प्रोबेशन पे रखा जाएगा और उसके बाद यहाँ पर उनको जो परमानेंट ड्यूटी है वो दे दी जाएगी। उसके बाद रजिस्ट्रेशन की बात करें तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप यहाँ पर W W W dot India post dot gov dot in के ऊपर जाएं और वहाँ पर आप रजिस्टर करें और अपना यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेप है रजिस्ट्रेशन का उसके अंदर अपनी जो पर्सनल डिटेल है, अपनी name, date of birth, community, gender, education qualification, mobile number, email ID डालें। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अपनी डिटेल और इसके बाद जो इनपुट जो आपने डाली है अप्रोप्रिएट स्थान पर डालें और अगर उनको एडिट करना चाहते हैं तो एडिट का ऑप्शन आपको मिलेगा, उसके बाद आपको उसको फाइनल सबमिट कर देना है। उसके बाद जब आपका सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा और ईमेल आईडी जिससे आप लॉगिन करना चाहते हैं वो आपको सेव करके रखनी है। कैंडिडेट जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर डेट ऑफ बर्थ वहाँ पर यूज कर सकते हैं अपने लॉगिन करने के लिए। सेकंड स्टेप में आपको यहाँ पर फ़ी डिटेल डालनी होगी। उसके बाद मोड ऑफ फ़ी डिटेल आप यहाँ पर चलान की हेल्प से डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो भी फाइनल सबमिशन करना होगा, फाइनल सबमिशन के बाद आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है।
और जो भी डॉक्यूमेंट की जरूरत है तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं no document to be attach as proof at the time of submission of application. मतलब एप्लीकेशन सबमिट करते वक्त आपको कोई डॉक्यूमेंट अटैच नहीं करने हैं। अगर आपको सिलेक्ट हो जाता है, इंटरव्यूज के लिए बुलाया जाता है, तो आपको यह ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाने पड़ते हैं। तो ध्यान से पढ़ें इन इंस्ट्रक्शन को। और एक बार फिर से फाइनल डेट हम आपको बता देते हैं, 31 जनवरी 2019 से स्टार्ट हो चुके हैं। 28 फरवरी 2019 तक आप APPLY कर सकते हैं। 5 मार्च 2019 तक फीस आप यहाँ पर डाल सकते हैं और 8 मार्च 2019 तक आप अपना लास्ट सबमिशन यहाँ पर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वी होप वीडियो में दी गई जानकारी आपको वैल्यूबल लगी होगी। फिर हाजिर होंगे आपके सामने लेटेस्ट जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।